एमपी के मांगरोल तहसील क्षेत्र के गाँव में पिछले दिनों हुई भारी बारिश के चलते खेतों में पानी भरने के कारण अधिकांश फसलों को काफी नुकसान हुआ है। अभी तक खेतों में भरा बरसाती पानी नहीं सूखने से आगामी रबी फसल बुवाई में देरी नजर आने किसान महंगा डीजल इंजन चलाकर बरसाती पानी की निकासी करवानी पड़ रही है। जितेंद्र शर्मा, चंद्रमोहन मालव, सागर गालव ने बताया कि खरीफ की फसलों में उड़द, सोयाबीन आदि दलहन फसलें पूर्व से ही खराब हो चुकी हैं। फसलों में किसानों को लागत तो दूर बीज वापस होने की उम्मीद नहीं है। किसानों ने बताया कि क्षेत्र में इस वर्ष सभी प्रकार की खरीफ की फसलें बहुत अच्छी बनी हुई थी, लेकिन भारी बारिश से फसलों को काफी नुकसान हुआ है। कई किसानों के खेतों में बरसात का पानी भराव रहने से किसानों को इंजन चलाकर महंगा डीजल जलाकर खेत के बारिश के पानी की निकासी करनी पड़ रही है।
सागर गालो।
ये आज आप इंजन रख के पानी तोड़ रहे हो इसका क्या कारण है?
ये खेत में बुआई नहीं कर पा रहे, पानी भरा है अभी तक बहुत ज़्यादा तो बाहर नहीं आ पा रही है, इसलिए महंगा मेल का डीजल जलाकर पानी को तोड़ा जा रहा है।
अरे पानी तोड़ने के बाद बुआई हो पाएगी फसल।
हाँ फिर बाढ़ आ जाएगी जब गेहूँ वेहूँ ओढ़ देंगे बाद में।